डॉक्टर साहब क्या कुछ कहेंगे, अगर टेस्ट कराते ही पता चल जाता है कि मुझे कैंसर है तो किस तरह से रख रखाव की जाए, किस तरह से डॉक्टर की सलाह ली जाए?
सबसे पहले क्या करें,
जी।
जीवन शैली में बदलाव बहुत ज़रूरी है। मैंने बार बार इसी बात पे जोर देता हूँ कि जीवन शैली में जब तक पेशेंट अपना बदलाव नहीं करेगा ना, उसकी बीमारी ठीक नहीं हो सकती। सबसे पहले चाहे वो स्वस्थ आदमी है, चाहे वो पेशेंट है, किसी भी क्रॉनिक डिजीज़ का शिकार है, सुबह उठते ही बिना फ्रेश हुए उठते ही कम से कम एक गिलास, ज़्यादा पीने की इच्छा है तो एक लीटर तक गुनगुना पानी ज़रूर पिए उठते ही। पानी पीने का तरीका है, घूंट घूंट करके पिए, बैठ के पिए और बासी मुँह पिए। बासी मुँह से मेरा मतलब पानी का कुल्ला बाहर ना फेंके। आयुर्वेद का ये मानना है कि कोई भी बीमारी जब बनती है, हमारे वात पित्त कफ के डिसबैलेंस होने से बनती है, छोटी से लेके कोई भी बड़ी बीमारी तक। वात पित्त कफ जब तक संतुलन में है, बैलेंस में है, तब तक हमें बिल्कुल बिल्कुल स्वस्थ रहेंगे, कोई बीमारी नहीं लगेगी। इनका संतुलन बिगड़ा, संतुलन बिगड़ने का मतलब है हमारी इम्यूनिटी का कमज़ोर होना। इम्यूनिटी कमज़ोर हुई, हमारे अच्छे सेल्स कमज़ोर पड़ेंगे। अच्छे सेल्स कमज़ोर पड़ेंगे तो उस समय जब कमज़ोर हुए सेल्स हैं, उन पे किस बीमारी के सेल हावी होते हैं, वो उनको ख़त्म कर देंगे और खुद की बादशाहत जमा लेंगे वहाँ पे। वही बीमारी हमें लगेगी। अगर जॉन्डिस के सेल्स ने हमारे अच्छे सेल्स को ख़त्म कर दिया, जॉन्डिस हो जाएगा। टीबी के ने कर दिया तो टीबी हो जाएगी, कैंसर के ने कर दिया कैंसर हो जाएगा, मलेरिया के सेल्स ने कर दिया, अर्थराइटिस से कर दिया, जिस भी बीमारी के सेल्स ने हमारे अच्छे सेल्स को ख़त्म कर दिया, वही बीमारी हमें लगेगी। तो ये जो सलाइवा है, जो मैंने कहा है, मैं इस बात को विशेष फोकस करता हूँ, रात भर की जो सलाइवा हमारे मुंह में है, ये सारी की सारी पेट में जानी चाहिए, अमृत है हमारे लिए। हम इसको मोस्टली बाहर फेंक देते हैं, लगभग लोग ऐसा ही करते हैं। ये अमृत है, ये वात पित्त कफ को बैलेंस करती है। ठीक है। खाने का टाइम, खाने का टाइम का ध्यान रखें। एक समय का खाना पचाने में सात से आठ घंटे का समय लगता है, और वो समय कब लगता है? जब हमारा पाचन तंत्र, आयुर्वेद में जिसे जठराग्नि कहते हैं, वो बेहतर तरीके से काम करती है, तब सात से आठ घंटे लगते हैं। अगर वो पाचन तंत्र हमारा शिथिल हुआ पड़ा है तो सारा खाना नहीं पच पाएगा। जब खाना नहीं पचेगा, नेक्स्ट टाइम हम फिर खा लेंगे। बीमारियों की जड़ बता रहा हूँ मैं आपको। सुबह का पचा नहीं, शाम को फिर खा लिया, दोपहर में फिर खा लिया, वो भी नहीं पचा, बीमारियां बनेंगी, बढ़ेंगी। जो नहीं पचेगा वो सड़ेगा, सड़ेगा वो बीमारी बढ़ाएगा। इसलिए मैं विशेष फोकस करता हूँ कि नौ बजे से पहले सुबह और शाम को सूर्यास्त होते होते आदमी को खाना खा लेना चाहिए, क्योंकि इस टाइम में हमारा पाचन तंत्र, जठराग्नि तेज गति से काम करती है। अगर हमने कुछ ज़्यादा भी खा लिया तो आराम से डाइजेस्ट हो जाता है।
ठीक है। एक ही सबके घरों में आज एल्यूमिनियम के बर्तन खाना पकाने के लिए, आज से पहले तो नहीं होते थे। खाना बनाने से लेकर उनको साफ करने तक की प्रक्रिया ठीक नहीं है, सबको मालूम है। आज आम आदमी को भी, एक अनपढ़ आदमी को भी मालूम है कि एल्यूमिनियम कैंसर का बहुत बड़ा कारण है। और प्रेशर कुकर, प्रेशर कुकर में खाना पकता नहीं है, गलता है, और गली हुई चीज़ कभी डाइजेस्ट नहीं होती। ठीक है। सबसे खतरनाक बात यह है कि जो भी खाना हम बना रहे हैं उसका अमोनिया, साधारण भाषा में बताऊं तो ऊपर जो झाग आता है, फैना जिसे कहते हैं, झाग, वही अमोनिया होता है। उसको पुरानी अनपढ़ लेडीज थी वो भी निकाल के बाहर फेंकती थी। लेकिन आज हम क्या कर रहे हैं, हम जो खाना बना रहे हैं उसी में जज्ब हो रहा है, जहर हम खा रहे हैं, कौन बचाएगा हमें? बीमारियों को तो हम इनवाइट कर रहे हैं, बताओ कौन बचाएगा? खान पान, रहन सहन, जब तक हम बदलाव नहीं करेंगे हम इन बीमारियों से निजात नहीं पा सकते। ये भी कहा है मैंने, शुरू में भी कहा है, अभी फिर बता रहा हूँ कि सत्तर परसेंट बीमारियां हमारे खान पान, रहन सहन। खाने को आज क्या मिल रहा है? मैदा के अलावा, मैदा के खाने के अलावा, जिसे आज लोग फास्ट फूड कहते हैं, फास्ट फूड नहीं है, ये जंक फूड है। फास्ट फूड तो हमारे फ्रूट वगैरह है, ये जंक फूड है, डाइजेस्ट नहीं होते, लेकिन लोग बड़े चाव से खाते हैं, पूरी पूरी फैमिली इकट्ठी होकर खा रही है। ये कभी डाइजेस्ट नहीं होते, ये हमारे पाचन तंत्र को बिगाड़ देते हैं। ये तो बीमारियों के लक्षण हैं, ये बीमारियों के लक्षण हैं, बीमारी बनाने के, इनसे हमें बचना है। बेंजीन जैसे केमिकल से कैंसर हो रहा है, और बेंजीन चौबीस घंटे हमारी रसोई घर में मौजूद है। किसी चीज़ के फायदे हैं तो उसके नुकसान भी हैं, लेकिन हम सिर्फ फ़ायदा नज़र आता है हमें, नुकसान उसके हमें नज़र नहीं आते। बेंजीन से कैंसर बनता है। अब कहीं भी चले जाओ आप, इंडिया के चारों कोनों में घूम लो, हर लेडीज का खाना बनाने का तरीका एक ही है। साउथ में चले जाओ तो भी, नॉर्थ में, ईस्ट में, वेस्ट में, तवे से रोटी उठा के दो तीन बार तवे को उल्टा पलटी करके रोटी उठा के सीधी गैस चूल्हे पे फेंकती है फुलाने के लिए, सीधी बेंजीन के संपर्क में। बेंजीन तो कैंसर जैसी बीमारियां बना रहा है, बहुत सी क्रोनिक बीमारियां बना रहा है। तो उससे कुछ फायदे हुए हैं हमें, तो नुकसान की तरफ भी ध्यान देना चाहिए। अब ध्यान कौन देगा? सरकार थोड़ी देगी, हमें देना है।
ठीक।